मिली जानकारी के अनुसार चावल के अधिकारियों ने कहा है कि भारत के बासमती चावल के निर्यात में पिछले साल रिकॉर्ड ऊंचाई के करीब पहुँचने के बाद 2024 में गिरावट आने की संभावना है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि प्रतिद्वंदी पाकिस्तान उत्पादन में उछाल के बीच प्रतिस्पर्धी कीमतों पर अनाज की पेशकश कर रहा है। भारत और पाकिस्तान अपनी सुगंध के लिए प्रसिद्ध चावल की प्रीमियम लंबे दाने वाली किस्म के ईरान, इराक, यमन, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे देशों में सबसे बड़े निर्यातक हैं। बासमती चावल के उद्योग से जुड़े अधिकारियों से मिली जानकारी के मुताबिक पाकिस्तान से कम सप्लाई और आयातक देशों द्वारा स्टॉक के प्रयासों के कारण भारत का बासमती चावल का निर्यात एक साल पहले की तुलना में ग्यारह दशमलव पाँच फीसदी बढ़कर 2023 में चार दशमलव नौ मिलियन मीट्रिक टन हो गया है। यह साल 2020 में पाँच मिलियन टन के रिकॉर्ड उच्च स्तर से कुछ कम है। सरकारी आंकड़ों से पता चलता है कि ऊँची कीमतों की वजह से बासमती चावल शिपमेंट ने दुनिया के सबसे बड़े चावल निर्यातक भारत को साल 2023 में रिकॉर्ड पाँच दशमलव चार बिलियन डॉलर जुटाने में मदद की है और यह पिछले साल से करीब 21 फीसद ज़्यादा है। वहीं भारत के हरियाणा राज्य के निर्यातकों का कहना है कि पिछले साल जब पाकिस्तान उत्पादन के मुद्दों का सामना कर रहा था, तब खरीदार स्टॉक करने के लिए दौड़ रहे थे। हालाँकि इस साल उत्पादन में बढ़ोतरी के कारण पाकिस्तान भारत की तुलना में कम कीमतों के पेशकश कर रहा है। Rice exporters association of Pakistan के अध्यक्ष का कहना है कि साल 2023-24 में इस्लामाबाद का कुल चावल निर्यात बढ़कर 5 मिलियन टन हो सकता है, जो पिछले साल के 3.7 मिलियन टन से अधिक है। मिली जानकारी के अनुसार पाकिस्तान रुपए की कीमत में गिरावट ने पाकिस्तान के निर्यात को और अधिक कॉम्पिटिटर बना दिया है, जो नए आयामों को खोलता है। इस बीच भारत में बासमती चावल के उत्पादन में अनुमानित 10 फीसद की बढ़ोतरी के बीच निर्यात मांग में कमी के कारण देश में बासमती की कीमतों में गिरावट आनी शुरू हो गई है। भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा संकलित आंकड़ों के अनुसार भारतीय बासमती चावल के सबसे बड़े खरीदार ईरान ने साल 2023 में खरीद में 36 फीसद की कमी की है, लेकिन इराक, ओमान, कतर और सऊदी अरब को उच्च शिपमेंट ने कमी को पूरा कर दिया है। सरकार द्वारा बासमती चावल पर निर्यात न्यूनतम मूल्य लगाए जाने के कारण सितंबर और अक्टूबर में भारतीय निर्यात की गति धीमी हो गई थी, लेकिन जल्द ही इसमें सुधार हो गया है। निर्यातकों की माने तो भारत ने बासमती चावल शिपमेंट पर एमईपी 1200 डॉलर प्रति टन लगाया, जो प्रचलित बाजार दरों से अधिक था। अक्टूबर में इसे घटाकर साढ़े नौ सौ डॉलर कर दिया गया। हालाँकि जनवरी में निर्यात फिर से लड़खड़ाना शुरू हो गया है।
आने वाले समय में इसमें और गिरावट की उम्मीद की जा रही है। लाल सागर के माध्यम से शिपिंग में देरी के कारण माल ढुलाई लागत में बढ़ोतरी के कारण खरीदार खरीदारी में देरी कर रहे हैं। उनका कहना था कि खरीदारों के पास पर्याप्त सामान है और उन्हें जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि भारत में बासमती के निर्यात में आने वाले दिनों में गिरावट देखने को मिल सकती है। Bureau report, market times TV.